हेलो एंड welcome guys, स्वागत है आपका फैंटासी एडिशन CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग CBFS T10 LEAGUE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर फ्यूचर मैट्रेस वर्सेस श्री लायंस के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो के अंदर कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना रहेगा, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर करेंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पर अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही में नए टी ट्वेंटी के वीडियोस वगैरह आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY EDITION CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को ग्यारह बजे यहाँ पर Sharjah cricket stadium, Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली है। देखो टी टेन वगैरह में भी ऐसे एक सौ बीस, एक सौ तीस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। पहले बैटिंग करने वाली टीम को थोड़ा सा एडवांटेज है, तो I think यहाँ से टीम टॉस जीत कर पहले बैटिंग करना पसंद कर सकती है। सबसे पहले बात करते हैं ऐसे टीम फ्यूचर मैट्रेस की। एक मैच खेली जहाँ से जीत के आ रही है। ओपनिंग में कौन है यहाँ पर? खयाम खान और दाऊद एजाज। अभी आपको बता दूं कि एक मैच तो उन्होंने जीती है, लेकिन इनकी लास्ट मैच जो थी पीएजी के साम-, सामने थी, जो कि कैंसिल हो गई थी, अबांडेड नहीं हुई थी, कैंसिल हुई थी। हाँ, को, कोई भी किसी भी आ, कारण को बताया नहीं गया, लेकिन कैंसिल हो गई थी, इतना पक्का है। ओपनिंग में यहाँ से खयाम खान और दाऊद एजाज, और दोनों ही हमारे लास्ट मैच के पंट प्लेयर थे। दाऊद एजाज का तो बहुत कम सिलेक्शन था, तो अभी के लिए हम दोनों को एक बार फिर से लेके जाएंगे, हमारे लिए एक बार फिर से पंट प्लेयर बनेंगे। Syed Haider Wasi Shah as a player के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे। वैसे आपको बता दूं कि इन तीनों में से आप किसी को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। हालांकि थोड़ा बहुत तो रिस्क यहाँ से खयाम खान और दाऊद एजाज में रहेगा। अ, सैयद हैदर सेफ पिक रहेंगे, सेफ है यानी कि ज़्यादातर पब्लिक इन्हें को कैप्टन वाइस कैप्टन करेगी। उज़ैर खान आपके लिए डिफरेंशियल में पिक बनेंगे। लास्ट मैच की बात करो तो दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी, जहाँ पर एक विकेट निकाला था। ओवरऑल तेईस मैच के अंदर छब्बीस विकेट है, तो इनको आप लोग एज अ डिफरेंशियल में जरूर ट्राई कर सकते हो। I think ऐसे सेफ रहेंगे, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर वन डाउन के लिए और टॉप में खेलेंगे तो ऐसे अच्छे खासे रन्स भी जनरेट करके दे सकते हैं। तो उजैर खान को मैं सजेस्ट करूँगा, आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो। अ, फयाज, अ, फराजुद्दीन की बात करें तो एज अ डिफरेंशियल में ट्राई करेंगे। लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, लेकिन आपको बता दूं कि ये रेगुलर बेसिस पर ओवर्स करवाते हैं नहीं। हो सकता है अगली मैच के अंदर फराजुद्दीन की जगह पर यहाँ पर सैयद हैदर वसीशा करवा ले, तो इनको आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई करेगा। हालांकि बैटिंग से कभी भी ऊपर प्रमोट हो सकता है, लेकिन अभी तक तो इनको सजेस्ट करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। इमरान खान को जरूर, जरूर सजेस्ट करूंगा, अभी रिसेंटली अच्छे फॉर्म में। अ, लास्ट मैच की बात करूँ तो दो विकेट निकाले, इससे पहले इन्होंने टी ट्वेंटी के अंदर भी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। आसिफ हयात की बात करूँ तो एज ए डिफरेंशियल में ट्राई करेंगे, क्योंकि इनको भी बैटिंग से कभी भी ऊपर भेजा जा सकता है। वैसे ओवरऑल पंद्रह मैच के अंदर चालीस के एवरेज से दो सौ एक रन इन्होंने टी टेन में किए हुए, तो भरोसा इनके ऊपर कर सकते हो। लास्ट मैच की बात करो तो दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई थी जहां पर एक विकेट निकाला था, तो भरोसा बिल्कुल रहेगा यहाँ पे आसिफ हयात के ऊपर एज ए डिफरेंस में। ताहिर लतीफ़ तो मेरे भरोसेमंद है, इनको तो मैं बिल्कुल भी यहाँ से ड्रॉप नहीं करूँगा, ये डेफिनेटली मेरी टीम के अंदर रहेंगे। मोहम्मद अजहर हमारे पंट प्लेयर हैं आज मैच, आज की मैच के लिए, क्योंकि ज़्यादातर पब्लिक शायद यहाँ से इनको ड्रॉप कर सकती है, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर ताहिर लतीफ़ ने विकेट निकाली, आसिफ हयात ने निकाली, इमरान खान ने निकाली, फराजुद्दीन ने निकाली, तो यहाँ से इन बॉलरों को लेते हुए यहाँ पर मोहम्मद अजहर को ज़्यादातर पब्लिक ड्रॉप कर सकती है, तो ये हमारे लिए पंट प्लेयर बनेंगे। मैं तो सजेस्ट करूँगा कि आप लोग इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, क्योंकि अरेबियन टी ट्वेंटी में यहाँ पर C B F S T twenty में ये भाई साहब ने कमाल किया है, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। तसव्वुर जम्मू इनकंसिस्टेंट है, ओवर्स कभी कभी करवाते, कभी कभी नहीं करवाते, लेकिन एक बात पक्की है, अगर ओवर से ऐसे दो ओवर्स की पूरी करवाए तो ऐसे एक से दो या दो से तीन विकेट निकाल सकते हैं तसव्वुर जम्मू, तो इनके ऊपर भरोसा कर सकते हो। इनको आप लोग एक आधी टीम के अंदर ग्रैंड लीग में शा-, शामिल कर सकते हो अपनी टीम के अंदर। स्मॉल लीग में भी यहाँ से चार मेंबर छः मेंबर जैसी लीग खेलते हो तो यहाँ से इनके ऊपर एक आधी टीम के अंदर भरोसा कर सकते हो तसव्वुर जम्मू के ऊपर। सेम चीज़ ऐसे जवरा तो काफ़ी नीचे खेलते हैं, तो इनको तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, इनको स्मॉल लीग में लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा। तो यहाँ से इनके जो टॉप के प्लेयर है, टॉप के प्लेयर और यहाँ से नीचे के बॉलर्स की बात करूँ तो ऐसे मोहम्मद अजहर और ताहिर लतीफ़ इंपॉर्टेंस है, बाकी सारे प्लेयर्स के ऊपर आपको रिस्क लेना है। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन करना रहेगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। स्क्वाड काफ़ी बड़ा है, लेकिन बड़े प्लेयर तो खेल नहीं रहे, तो यहाँ से कुछ अलग प्लेयर है, जैसे कि ऐसे सफ़ीर तरीक, यहाँ से शोएब लगारी वगैरह का यहाँ से सिलेक्शन हो सकता है इस मैच के लिए। बात करें ऐसे टीम एस SRL की, तो लास्ट मैच में यहाँ पर ईशाम घोष और यहाँ पर चारुका उल्लांडू पिटिया ने ओपनिंग करवाया। हाँ, वैसे इंपॉर्टेंस की बात करो तो दोनों ही अच्छे प्लेयर हैं। ईशाम घोष को तो मैं यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए सजेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि रिसेंटली अच्छे फॉर्म में इन्होंने अभी भी एक टी ट्वेंटी के अंदर चार विकेट निकाला था, तो इनको मैं सजेस्ट करूँगा, क्योंकि बैटिंग से भी ऊपर आ रहे हैं, बैटिंग से भी उनके करीब इकतालीस के एवरेज आप देख सकते हो पचासी मैच के अंदर टी ट्वेंटी के अंदर। ज़बरदस्त प्लेयर है, यहाँ से बैटिंग से बॉलिंग से एडवांटेज दे सकता है, तो इनको मैं यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए सजेस्ट कर सकता हूँ। बाकी चरू का उलाडू पिटिया की बात करो तो इनको एज अ डिफरेंशियल में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके लिए थरा का धनंजय एक अच्छे पिक बन सकते हैं। अच्छे फॉर्म में इक्यावन की एवरेज है चार मैच के अंदर टी टेन में, लास्ट मैच के अंदर भी छब्बीस रन किए, तो ये डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रह सकता है। यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं इनके ऊपर भरोसा कर सकता हूँ थरा का धनंजय के ऊपर। Vikum Sanjaya very important pick, even ये बंदे को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन सजेस्ट करूंगा, पक्का करिएगा। चार मेंबर छः मेंबर कुछ रिस्की टीम बनाते हो तो इस प्लेयर को आप लोग पक्का कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा, क्योंकि अभी रिसेंटली बात करूँ तो इन्होंने जब बुखातिर फिफ्टी ओवर्स खेला था ना, वहाँ पर एक मैच के अंदर उन्होंने सात विकेट निकाली थी। और टी ट्वेंटी की बात करूँ छः मैच के अंदर सोलह विकेट है, यानी कि अभी जो रिसेंटली जो टूर्नामेंट खेली गई यहाँ से CBFS Arabian, वहाँ पर हर एक मैच के अंदर बंदे का तीन मैच तीन विकेट चार विकेट दो विकेट होता ही था। तो ये हम हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, कैप्टन वाइस कैप्टनशिप के लिए अभी भी मेरे लिए सजेशन रहेगा।
शशि का समारा जीवा की बात करो तो लास्ट मैच के अंदर उन्नीस रन किए। वैसे प्लेयर अच्छा है, लेकिन प्लेयर का फॉर्म भी अच्छा है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, वहीं पर थोड़ी कंफ्यूजन है। बाकी आप लोग थोड़ा सा रिस्क ले सको तो इस प्लेयर को जरूर ट्राई करिएगा, क्योंकि कंसिस्टेंट प्लेयर है। रेगुलर बेसिस पर आपको अगर बैटिंग आ गई यहाँ से दो तीन ओवर्स भी खेलने को मिल गया तो ऐसे बीस पच्चीस रन भी करते हुए नजर आ सकता है, तो इनको आप लोग जरूर ट्राई करिएगा, थोड़ा सा रिस्की खेलो तो। प्रशांत महादुरा के वेरी इंपॉर्टेंट पिक, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों से एडवांटेज देंगे। लास्ट मैच की बात करें तो एक विकेट निकाला था। वैसे ज़्यादातर पब्लिक इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर भी ट्राई कर सकती है प्रशांत महादुरागे को, तो आप लोग चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। विमुक्ति कुलाट होंगे वेरी इंपॉर्टेंट पिक, इनको डेफिनेटली लेके जाना है। भले ही लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहे हो, लेकिन चौबीस मैच के अंदर सत्ताईस विकेट इन्होंने टी ट्वेंटी के अंदर निकाली हुई है और अभी रिसेंटली दो तीन मैच के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, तो इनको जरूर लेके जा सकते हो। Purna Silva as a differential में ट्राई करेगा। लास्ट मैच के अंदर भले दो विकेट निकाली उन्होंने, लेकिन इसके पहले ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। वैसे एक मैच के अंदर एक ही ओवर्स की जो गेंदबाजी सिर्फ एक ही ओवर्स की की थी, तो इनको बहुत ज़्यादा रिस्की खेलो ट्राई करेगा। बाकी उशान मधुशंका और ऐसे हर्षा आयशक काफ़ी रिस्की रहेंगे। ऐसे उबेदुल्ला के ऊपर भरोसा कर सकते हो, कंसिस्टेंट प्लेयर है, हर एक मैच के अंदर ऐसे एक दो विकेट चटका सकता है। लास्ट मैच के अंदर विकेट लेस रहा है, तो ये हमारे लिए एक पंट प्लेयर बन सकता है, तो ट्राई करना है यहाँ पर। इस टीम की बात करो तो उबैदुल्ला को और सामने वाली टीम से मोहम्मद अजहर को, ये दोनों ही हमारे लिए पंट प्लेयर हैं। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर खेलता है तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह आपको telegram channel पे प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको आसानी रहेगी चेंजेस वगैरह करने की। तो आपको करना क्या है, आपको जल्दी से जाके telegram channel को ज्वाइन करना है। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से ऐसे थरा का धनंजया और खयाम खान दोनों को ले रहा हूँ। आप लोग चाहो तो ऐसे ड्रॉप करना है अगर किसी को तो धनंजया का करिएगा, इस प्लेयर को बिल्कुल ड्रॉप मत करिएगा, क्योंकि ये बड़ा प्लेयर है, यहाँ से बड़े परफॉर्मेंस देता है, तो इनके ऊपर भरोसा। सॉरी गाइस, यहाँ पर कुछ मिस्टेक हो रही है। खयाम खान ने लास्ट मैच के अंदर उन्नीस रन ही किए थे, मैंने फिफ्टी नाइन लिखा था, तो कन्फ्यूजन हो रही थी, यहाँ से मैंने इनका स्कोर यहाँ पर लिखा हुआ था, तो इसके लिए क्षमा चाहूँगा, माफ़ी चाहूँगा और आपके लिए सॉरी कहूँगा मैं यहाँ से, दिल से सॉरी है। तो यहाँ से इन्होंने नाइनटीन रन किए थे, लेकिन भरोसा मेरा रहेगा, यहाँ से इनको लेके जा सकता हूँ, यहाँ से थरा का धनंजय को लेके जा सकता हूँ। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पे सैयद हैदर वशीशा, दाऊद एजाज और ऐसे ईशान घोष हमारी टीम के अंदर रहेंगे। समारा जीवा को आपको ग्रैंड लीग वगैरह में एक आधी टीम के अंदर शामिल करना है। अलीशन शरफू खेलेंगे नहीं। पी सिल्वा ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी, तो भरोसा करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी ऑप्शन यहाँ पर तसव्वुर जम्मू ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करोगे, क्योंकि अगर दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाए तो ऐसे दो से तीन विकेट भी चटका सकता है। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे प्रशांत महादुरागे के साथ ऐसे ताहिर लतीफ़ रहेंगे। बाकी यहाँ पर फराजुद्दीन को ट्राई कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग रिस्क ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ से विकुम संजया, वी कुलाटोंगा, यहाँ से मोहम्मद अजहर और यहाँ से इमरान खान को लिया, जो कि काफ़ी रिस्की है, थोड़ा सा पंट प्लेयर के रूप में लिया है। उबैदुल्ला को आप ले सकते हो यहाँ से इमरान खान की जगह पर। दो ऑप्शन है, दोनों में से किसी को भी आप लोग ट्राई कर सकते हो। आसिफ हयात ने लास्ट मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म किया है, ऐसे उजैर खान ने किया, तो इन प्लेयरों को आप लोग ट्राई कर सकते हो।
टीम मेरी कुछ इस तरह से रहेगी। कैप्टन मेरे यहाँ से सैयद हैदर वशीशा, वाइस कैप्टन मैंने ऐसे ईशाम घोष को किया है, क्योंकि ये कंटिन्यूसली ओपनिंग भी आएंगे और दो ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाएंगे। ओपनिंग नहीं भी आएंगे तो भी ऐसे तीसरे चौथे नंबर पर भी बैटिंग अच्छी करवा सकते हैं। अदरवाइज ऑप्शन है यहाँ से दाऊद एजाज, खयाम खान, दोनों अच्छे ऑप्शन है। और बाकी बॉलिंग सेक्शन से अगर किसी के ऊपर रिस्क लेना चाहो तो यहाँ से विकुम संजया है और यहाँ से मोहम्मद अजहर और ताहिर लतीफ़, ये दोनों प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। बाकी की टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। याद रहेगी जो टीम में डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECISION CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।